आप देख रहे हैं नया बिहार न्यूज सच्की बात सच्चाई के साथ भी बजबजाती नालिया सरकोपे गंदगी मुजफर पुरिस्मार सिटी का हाल यही है लोग पानी में चलने के लिए मजबूर हैं कोई बेवस्था नहीं है पिछले साथ वर्सों से स्मार्ट सिटी के नाम पर जनता को बेकूब बनाया जा रहा है आप देख रहे हैं मुजफर पुर शहर के रेलवेज स्टेशन का एरिया जो शहर के मध में इस्तित है प्रमुख बेवसाइक के अंदर भी है लेकिन सरक पे पानी है लोगों को आने जाने में काफी परशानी हो रही है लेकिन जिला प्रशासर और स्मार्ट सिटी के पदादिकारी जनता के साथ मजाग कर रहे हैं जनता को नाली के पानी में चलने के लिए छोड़ दिया है प्रती दिन सैकरों लोग इसमार्ट सिटी के नाम पर खोदे गए गड़ों में गिरते हैं जखमी होते हैं लेकिन जिला प्रशासर अस्थानिय बिधायक सांसर किसी को इन बातों का ध्यान नहीं है कि जनता तकलीफ में है कष्ट में है सरकार विकास के बरे बरे दावे तो करती है लेकिन जमीनी अस्तर पर विकास के नाम पर जनता के साथ धोखा हो रहा है स्मार्ट सिटी की यूजना पुरे मुजफरपुर में पुरी तरह फेल है नालियों के निर्मान में बहुत गरवरी हो रही है इन तमाम बातों पे गहन जाच होनी चाहिए और जनता को स्मार्ट सिटी के नाम पर ठगना बंद होना चाहिए